लेक्षना हेलो एब्रीवन मैं लबकुष पाधियाई बाइलोजी फिकल्टी एड दक्षना स्वागत करतों आप सभी का दक्षना इन लेर्णिंग प्लैटफोर्म पे तो आज को मारा टॉटिक है वह है लेक्षर नूमबर वन अवर इन्वार्मेंट के बाद कर रहे हमारा जो इन्वार्मेंट है वो जो है उसको हम पूरी तरीके से इंफ्लेंस करते हैं पूरी तरीके से हमारा जो इन्वार्मेंट है वो एफेक्ट होता है यह बाद आपको दोनों मतलब कि यहां पे नेचर ने हमारी इंवार्मेंट को ग्रेट किया है, साथ की साथ हमने भी उस इंवार्मेंट को मोडिफाइड किया है, और उस इंवार्मेंट को हमने अपने भी हार्फुल भी बनाया है और अपने भी यूजफुल भी बनाया है, हमारी जो हम हमारी इन्वार्मेंट की बात कर रहे हैं इन्वार्मेंट का मतलब है हमारी सराउंडिंड इन्वार्मेंट का मतलब है सराउंडिंड इन्वार्मेंट क्या मतलब बता है सराउंडिंग होता है हमारी सराउंडिंग में जो भी कंपोनेंट सराउंडिंग के अंदर जो भी यह बात आपको यहां लखनी है एक्टिविटिंए एक्टिविटिटीज तो हम एपनी इक्टिविटिज की बात करते हैं, हमारी खिंस अपने एक्टिविटिमिटिज की बात करें, तो हम इन्वर्मेंट में वेस्ट प्रड़्ेमें के عभी स्टीनाक。 जिससे की हमारा environment influence होता है जिससे की हमारा environment influence होता है हम जो है waste produce करते हैं अपने environment और यह जो waste है यह waste जो हम produce करते हैं यह दो type के हैं एक bio degradable degradable और दूसरा है non-bio degradable तो we produce two types of wastes in our environment तो bio degradable waste करते हैं यह जानली जी what is exactly bio degradable waste bio degradable waste का मतलब है जो की आसानी से breakdown होता है जो की decompose होता है the waste which can decompose or which can break down in our environment जो की हमारे environment ने पूरी तरीके से breakdown हो जाता है ऐसे waste को आप bio degradable waste करते हैं the waste the waste which can decompose or completely breakdown that waste is called bio degradable waste उस waste को आप bio degradable waste कहते हैं इसमें जो included है इसके जो examples है like papers जो की papers हम इस्तुमाल करते हैं राइट एक्सक्रेटा एंडिमल एक्सक्रेटा bio degradable waste है पेपर्स है राइट cloths है यह सब पूरी तरीके से decompose हो जाते हैं यह सब bio degradable है यह बाद आपको यातक नहीं है तो bio degradable this is the waste which can decompose जो पूरी तरीके से decompose हो जाए पूरी तरीके से breakdown हो जाए उससे आप bio degradable waste कहते हैं लेकि जो पूरी तरीके से breakdown नहीं हो पाता वह non-biodegradable waste है right biodegradable waste तो असानी से microbial activity की health से decomposers की health से असानी से breakdown हो जाता है ये हमार invirment के लिए इतना harmful नहीं है right अगर वैं non-biodegradable waste की बात कुछ तो non-biodegradable waste में कौन-कौन से आते हैं non-bio वेस्ट तो नौन बायो डिटेबल वेस्ट के लिए में बात पुरूँ यानि कि इसमें वह वेस्ट आते हैं जो कि आसानी से डिकंपोज नहीं हो बाते हैं इसके नोट बिकंपोज इसली राइट इसके नोट ब्रेकडाउं इसली such wastes cannot break down easily, right? they always persist always persist in the environment यह हमेशा हमारी environment में बने रहते हैं and these are very harmful to the environment harmful to us and to environment यह हमारे environment के लिए बहुत ही harmful है, गहींदा हार्मफुल है तो non-fightingable waste है, such wastes cannot be break down easily, इनको आप असानी से breakdown नहीं कर सकते हैं यह हमारे environment को pollute करते हैं, हमारे environment को waste करते हैं, harmful है हमारे environment के लिए और यह जो waste है, वो non-fightingable waste है और इनको break down नहीं कर सकते हैं, इनको break down नहीं कर सकते हैं और यह हमारे environment में राइट हमेशा persist करते हैं, इनके कुछ examples हैं जैसे की मैं आपको बताऊं, जैसे की poly wax, poly wax का आप इस्तभाल करते हैं, polythene wax का जो आप इस्तभाल करते हैं, यह हमारे environment के लिए बहुत ही harmful हैं, यह हमेशा हमारे environment में बने रहते हैं, decomposers इनको decompose नहीं कर पाते हैं और यह हमारे planet के लिए बहुत ही do best from us to us, campaigning in the environment, our environment में बहुत ही जादा, painful है, अगर मैं इसमें प्लास्टिक वेस्ट की बात करूं तो प्लास्टिक वेस्ट बहुत ज़्यादा अन्फिल है हमारे इंवर्मेंट की वह असानी से डिकंपोज नहीं होता है जहां भी जिस भी इकोसिस्टम के एंटर्फियर करता है उस एकोसिस्टम को देता है ही यानिक는 को वीक वेस्ट करता है तो ऐसी जो बेस्ट होते हैं चाहिए वह बायोटेडीक्री सब्रकेर रहता हैai जो की हमारे इंवार्मेंट को harmful effect इनके हमारे इंवार्मेंट होते हैं तो यह वेस्ट होते हैं human waste एको इसस्टम डिफ्रेंट इको सिस्टम के साथ इंटरॡेयर करते हैं तो यह इतने भी वेस्ट हैँ चाहिे वह अन घंटी डी में चाहिए यह इंटर३्जम के साथ यह एको सीटम के साथ रेये कुछ आपकूप्ै इकोसिस्टम तो मैने आपको उर्दाई इन्वार्मेंट मतना से पुस्थ आप इन्वार्मेंट है आइक जो भी हमारे इंवारंवेयो को अधिया और हम एक्टिविटी इन्वार्मेंट को यहाइन आए इन्वार्मेंट को प्रबाद स्पॉल करते並 blues फाले वूदेрахोड हर bewिशार को सब्सक्राइब को सकते हैं यहूंटन से रहत navigate 절 कि को पाते हैं तो यह बात आपको याद लखने इसके बाद दिस्कें को सिस्टम की मात करते हैं नेक्सिस है एको शिट्रम मिलत की रहतेब ,asun Another topic is ecosystem or ecosystem Another one is Ecosystem It is the Structural and Functional unit of Nature Nature की Structural and Functional unit इसे आप Eco-system कहे तो इको सिस्ट्टम क्या है this is the structural and functional unit of nature the structural and functional unit of nature जो है वो ecosystem है कि यह structural भी है यह functional unit भी है nature और living world की एक आप यह भी कह सकते हैं, इस फॉंक्षिनल उनिट आप इस फॉंक्षिनल उनिट है। उसे आप इको सिस्टम कहते है। Ecosystem may be very small and very large even A very small pond may be a small living system May be a small ecosystem and a large ocean that is also the ecosystem Even if I talk about our complete biosphere Ecosystem may be very small and may be very large like ocean It may be very small like a garden And it may be very large like an ocean Ecosystem may be very small and large It may be very small and large Ecosystem may be very small May be very small Or may be very large So this can be very small and large And large ecosystem also This may be very small and large We talk about components of ecosystem So there are two types of components of ecosystem One is biotic component and another one is abiotic component Ecosystem components are biotic component Abiotic component Generally, biotic component Generally, biotic component This may include all living beings Includes all living beings This may all living beings This may all living beings You consider all living beings In biotic component I will discuss in detail about biotic component also Abiotic components How all living beings In our ecosystem That you call abiotic component So all living beings All living beings All living components Are called biotic components And all the non living beings Are called abiotic components सबसे बहुत सब्सक्राइब करते हैं one with कौन-कौन से बैदर तो जो है वह मुद्वेट कौनकों से है यह आपको ज़नना जरूरी के आपके लिए हैं हैं एसरा पर कुम गले सहुत हुआध्न सबसे घ्री इस उस ने बई ईतने onलिविगं नीरिटिंग वो सब अबसके नौन नेखिक अनुज्मों और यह हमारे इकोसिस्टम को को फंच्टिनल बनाते हैं जो भी हमारा एको सिस्टम है उसको फंच्टिन बनाने काम करते हैं यह वह और यह जो प्रेटिंट्स है यह में थी टाइप से अन्पर इंट्स होते हैं अबादी कमपनेंट थीक है एक है एक है क्लाइवेटिक फैक्टर दूसरा है इडेफिक फैक्टर और तीसरा है टॉपोग्राफिक फैक्टर जो कि हमारे एको सिस्टम को फांच्टनल बनाता है तो अगर मैं बात करूँ क्लाइवेटिक फैक्टर के क्लाइवेटिक फैक्टर में जनरली क्या आता है इसमें इंक्यूड होते हैं नौन लिविंग कमपोनेंट विंड वाटर रे ठीक है विंड वाटर रें टंपराइटर विंड शनलाइट यह सब दॉर है ययकोड़िक फैक्टर विंड वाटर रreं टंपरेटर स heroes ands इसके मान जू दूसरे हैं वो है इडिफिक फैक्टर इडिफिक फैक्टर कहा जाता है तो दिसे इडिफिक फैक्टर कहने हैं वह एकटार उसको बोलते हैं and that is the डीक कमोनेंट ओप the ecosystem वह ecosystem का एक अबाईयोटीक कमपोनेंट है इसके रहे हैं इसके इल्वाब यहां पर टॉपोग्राफिक फैक्टर की में बात करूं तपूपो ग्राफिक फैक्टरास मैं जोग्राफिकल कंडिशन कहीं है कि जोग्राफिकल चन्दशन टेव important आप डिश्टू यहां चुछ हुल ग्रीयू किुछ है यह वह तक रखाकपर स्यंन तोयज्वक्रोफिक्कल्प्राटर माथ सबक्रा फैक्ट को सबसें तो प्लैनेट की जो जो जोग्राफिकल कंडिशन है वो किसमे आता है वो टोपोग्राफिक प्टर्स में आते हैं यह लोग्राफिक क्टर्स नहीं जैसे कि मॉन्टेन फोगया वेको सिच्टम के दो होते हैं एक आपटिक और दूसरा बायोतिक मतलब लिदिख कंपोंट आप एको आपिक मतलब लिदिख कंपोंट्स पाइड, आप लिद्ख मितलब नॉनलिख कंपोंकेट्स non-living components भी हमारे environment को क्या बनाते हैं non-living components भी हमारे environment भी बहुत ज़रूरी है और ये हमारे environment को हमारे ecosystem को functional बनाने या काम करते हैं तो इन के बिना हमारा environment पॉसिबल ही नहीं है और ये non-living components भी थ्री different factors मिड़ाट करते हैं क्लाइमेटिक फैक्टर दूसरा जनकी है एधी टॉपोग्रांटिक फैक्टर में जैसे की रेन, वॉटर वी राइंट लाइक ट्यम्परिंचर यह सरे अमगे लिए आपके। को डिसाइड दरते हैं इसके लावा इडेफिक फेक्टर में सौइल आता है और वहीं अगर मैं बात करूँ टॉपोग्राफिक फेक्टर का मुदब ज्योग्राफिकल जो चंडिशन है हमारे बैनेट की वह तो पोग्राफिक फेक्टर ने रहा है जैसे कहीं पे प्लेइंट है तो कहीं पे hills हैं, कहीं पे mountains हैं, कहीं पे valleys हैं, कहीं पे swabs बने वे हैं, तो यह सब topographic factors में आता है, तो यह Biotic Component भी हमारे ecosystem का एक बहुत ही important part है, ecosystem का component है, और इसके लब जो Biotic Component मैंने आपको बदाया है, that is also a very important part of this, right, इसके बाद हमारे Biotic Component है, इसके जो major types है, इसमें कौन-कौन से components आते हैं, कौन-कौन से, you know, जैसे कि मैंने आपको Biotic बताया है, बैसे ही Biotic भी है, about Biotic Components of the ecosystem that I will discuss in my next class, तो मिलते हैं फिर अगे lecture भी with Biotic Components, तब दे के, thank you very much, bye-bye, take care. झाल